ये background to the poem On His Blindness by John Milton. हम केवल अभी बैकग्राउंड देख रहे हैं। इस वीडियो के बाद आपको टेक्स्ट से related part one and part two, two videos मिल जाएंगे और उसके बाद आपको MCQ on His Blindness पर आपको लगभग 40 क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो अब हम बैकग्राउंड देखते हैं। सबसे पहले John Milton का जन्म 1608 में हुआ और उनकी मृत्यु 1674 में हुई है। अब अगर हम थोड़ा सा हिस्ट्री देखें तो हमें मोटी-मोटी जो हिस्ट्री पता होनी चाहिए वो ये है, 1558 महारानी एलिजाबेथ सिंहासन पर आई। 1508 से 1603 तक का समय महारानी एलिजाबेथ का शासनकाल था, जिसे हम एलिजाबेथन एज के नाम से जानते हैं। महारानी एलिजाबेथ, अ, की मृत्यु 1603 में हुई। 1603 तक एलिजाबेथन एज है, 1558 टू 1603। अक्सर कोई ना कोई क्वेश्चन एज रिलेटेड पूछा जाता है, तो आपको एज अगर क्लियर हो तो थोड़ा सा पोएट कौन से एज को बिलोंग करता है ये लर्न करना इजी हो जाएगा। तो 1603 में महारानी एलिजाबेथ ने क्या किया, उन्होंने आखिरी पल में स्कॉटलैंड नामक देश में राजा जेम्स षष्ठ, जेम्स सिक्स्थ ऑफ स्कॉटलैंड का शासन था, और जेम्स सिक्स्थ की जो माँ थी उसकी हत्या महारानी एलिजाबेथ ने कराई थी, क्योंकि, अ, जेम्स सिक्स्थ की माँ जो है हमेशा षड्यंत्र रचाती थी क्वीन एलिजाबेथ के खिलाफ, तो महारानी ने तंग आकर उसकी माँ को मरवा दिया। पर जेम्स द सिक्स्थ जो कि स्कॉटलैंड के थे, थे तो रिश्तेदार महारानी एलिजाबेथ के, तो महारानी ने मरते समय पर उनको अपना उत्तराधिकारी घोषित किया। अपराध बोध रहा हो, होगा ना महारानी में, तो उन्होंने मरते समय पर इनको अपना उत्तराधिकारी घोषित किया। तो जेम्स सिक्स्थ जो स्कॉटलैंड के थे वो इंग्लैंड के जेम्स प्रथम बने। वहां तो वो रोमन कैथोलिक धर्म फॉलो करते थे, यहाँ वे प्रोटेस्टेंट धर्म को फॉलो करने लगे और वे सिंहासन पर 1603 में बैठे। उन्होंने रोमन कैथोलिक धर्म छोड़ दिया और वे प्रोटेस्टेंट बन गए। और आपको ये जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि मैकबेथ में इसका रेफरेंस है, है ना। तो इसलिए 1603 में James the first of England, जो originally James the sixth of Scotland थे, वो James the first of England बने और 1603 से लेकर 1625 तक जेम्स का काल था, जिसको कि हम जैकोबियन एज के नाम से जानते हैं। हम हर एज के ऊपर भी वीडियोस देखेंगे। तो ये जैकोबियन एज है। अब आप देखो, Milton का जन्म जैकोबियन एज में हुआ है, क्योंकि जैकोबियन एज तो 1603 से 1625 था ना, और इनका जन्म 1608 में हुआ है। पर कोई पैदा होते ही लिखना थोड़ी ना शुरू कर दिया होगा। 1625 में जब James the first of England की मृत्यु हुई तो उनके पुत्र चार्ल्स द फर्स्ट, चार्ल्स प्रथम इंग्लैंड के सिंहासन पर बैठे और अब शुरू होता है कैरोलाइन एज। कैरोलस, चार्ल्स का फ्रांसीसी नाम कैरोलस है और इसलिए Caroline age, Jacobean, Jacob James का नाम और कैरोलस चार्ल्स का नाम, तो Jacobean age, Caroline age. Caroline age आपका जब ये बैठेंगे, चार्ल्स द फर्स्ट सिंहासन पर बैठेंगे, 1625 से लेकर 1649 तक उनका शासन रहेगा। तो मोटा मोटा आपको पता होना चाहिए 1558 टू 1603 एलिजाबेथन एज, 1603 से 1625 जैकोबियन एज। Milton का जन्म जैकोबियन एज में हुआ है, बट वे मेजर राइटर जैकोबियन एज के नहीं रहे, क्योंकि आ, उसके बाद जो 1625 से 1649 वाला पीरियड था वो चार्ल्स द फर्स्ट का काल था, कैरोलाइन एज था। तो कैरोलाइन एज में Milton लिखते थे। 1649 में ये जो राजा है चार्ल्स प्रथम, इनकी गर्दन काट दी गई है ना, 30 जनवरी 1649 को उनकी गर्दन काट दी गई, क्योंकि वे वो धार्मिक कारण थे। अभी उसमें मत पड़ो, है ना, उसके बहुत सारे रिलीजियस रीजंस, पॉलिटिकल रीजंस थे, वो सब हम बाद में एज में देख लेंगे। तो इनकी गर्दन काट दी गई और 1649 से लेकर 1660, 11 साल तक इंग्लैंड में कोई सम्राट नहीं रहा, मोनार्क नहीं रहा, मोनार्की खत्म हो गई। और ओलिवर क्रॉमवेल लॉर्ड प्रोटेक्टर बन के पार्लियामेंट के मुखिया थे, और प्राइम मिनिस्टर तो वो जो थे ओलिवर क्रॉमवेल, वो एक तरीके से शासन करने लगे और अदरवाइज वो राजा का बेटा राजा, राजा का बेटा राजा, वो मोनार्की तो ख़त्म हो गई और ओलिवर क्रॉमवेल लॉर्ड प्रोटेक्टर बने और Milton उनके चहेते थे। तो ओलिवर क्रॉमवेल का वो जो पीरियड था, वो पूरा 11 साल का पीरियड आपका कॉमनवेल्थ पीरियड कहलाता है। उसमें ओलिवर क्रॉमवेल भी हैं, आखिरी एक साल में उनके बेटे रिचर्ड क्रॉमवेल भी आ जाते हैं, उससे मतलब नहीं है आपको। आपको याद होना चाहिए 1649 टू 1660 आपका कॉमनवेल्थ पीरियड कहलाएगा। उसका नाम है कॉमनवेल्थ पीरियड, उसका नाम है इंटररेग्नम। इंटररेग्नम जैसे इंटरवल, बीच का वो 11 साल जब शासन करने के लिए कोई सम्राट नहीं रहा। और इस ये अधिकतर ये पूरा पीरियड प्योरिटन एज के नाम से जाना जाता है, क्योंकि धर्म में कट्टरता थी। ओलिवर क्रॉमवेल और ये Milton भी बिल्कुल कट्टर थे। प्योरिटन एज शुरू पहले से हो गया पर जोर पकड़ गया इस कॉमनवेल्थ पीरियड में, जिसको कि अपन इंटररेग्नम के नाम से जानते हैं। तो sixteen, uh, 1558 to 1603 Elizabethan age, 1603 से 1625 आपका जैकोबियन एज, 1625 टू 1649 आपका कैरोलाइन पीरियड जो है, और फिर 1649 से 1660 आपका कॉमनवेल्थ, इंटररेग्नम, प्योरिटन ये सब है। और 1660 में रेस्टोरेशन काल आ जाएगा। चार्ल्स जो प्रथम, अ, जो थे जिनकी गर्दन काट दी गई थी, उनके पुत्र चार्ल्स सेकंड को सिंहासन पर बिठाया जाएगा ओलिवर क्रॉमवेल के मरने के बाद, और रिचर्ड क्रॉमवेल उनका बेटा त्याग पत्र दे देगा कि मेरे से तो देश नहीं चलेगा। तो फिर 1660 में चार्ल्स प्रथम का बेटा चार्ल्स सेकंड, उसको सिंहासन पर बिठाया जाएगा, उसको उसके अधिकार पुनः लौटा दिए जाएंगे। इंग्लिश में रेस्टोर शब्द का मतलब है पुनर्स्थापित करना, तो चार्ल्स सेकंड को पुनर्स्थापित किया जाएगा, यहाँ से रेस्टोरेशन शुरू होगा। तो John Milton एक ऐसे कवि हैं जिन्होंने कि कैरोलाइन एज में भी लिखा और उन्होंने प्योरिटन एज, वो कॉमनवेल्थ वाला इंटररेग्नम पीरियड में भी लिखा, और उन्होंने चार्ल्स सेकंड का जो शासनकाल था रेस्टोरेशन पीरियड उसमें भी लिखा, क्योंकि 1660 में रेस्टोरेशन आ गया और Milton की डेथ तो 1674 में हुई है। तो Milton ने मेजरली इन तीन पीरियड्स में लिखा है, कैरोलाइन एज जो है, उसके बाद इंटररेग्नम, कॉमनवेल्थ ये, और फिर रेस्टोरेशन पीरियड, और ये कहलाते हैं प्योरिटन पोएट, क्योंकि धर्म के मामले में ये कट्टरवादी थे।
एक तो ये, ठीक है। दूसरा, दूसरा पॉइंट आप समझो, ये जो चार्ल्स प्रथम, चार्ल्स प्रथम कौन थे? वो जेम्स थे ना, 1603 से 1625, जो महारानी एलिजाबेथ के बाद आई थी, आ, आए थे 1603 से 1625। 1625 में कैरोलाइन एज स्टार्ट हो जाता है। 1603 से 25 तक तो जैकोबियन है, और 1625 में जेम्स फर्स्ट के बेटे चार्ल्स फर्स्ट सिंहासन पर आ गए और उनका पूरा शासनकाल 1625 से 1649 तक कैरोलाइन एज, चार्ल्स नाम है इसलिए कैरोलाइन एज। अब इसी में दो गुट हो गए चार्ल्स के शासनकाल में। कुछ लोग राजा के फेवर में थे, वे कैवेलियर पोएट्स कहलाते थे, कैवेलियर। देखिए एज पूरा कैरोलाइन है, पर सारे कवि कैरोल वो कैवेलियर नहीं है। कैरोलाइन तो सब है, चार्ल्स के शासनकाल के सारे कवि कैरोलाइन है, पर कैवेलियर कुछ ही होंगे। और John Milton कैवेलियर नहीं थे। जो राजा के पक्ष के लोग थे वो सारे कैवेलियर पोएट्स हैं। जो राजा के दुश्मन हैं या खिलाफ हैं वो सारे कैवेलियर पोएट्स नहीं हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए कि John Milton Caroline पोएट हैं पर कैवेलियर पोएट नहीं है। एक तो ये आपको पता होना चाहिए। तीसरी बात, ओलिवर क्रॉमवेल के शासनकाल में Milton को बहुत इंपॉर्टेंट पद प्राप्त हुए, पॉलिटिकली भी बड़े इंपॉर्टेंट रहे, वे लैटिन सेक्रेटरी बने, ये भी आपको पता होना चाहिए। चौथी बात, मैथ्यू आर्नल्ड जो विक्टोरियन एज में आएंगे, उन्होंने John Milton की स्टाइल को ग्रैंड स्टाइल का नाम दिया। Grand style term John Milton के लिए यूज होता है, और वो नाम किसने दिया? ग्रैंड स्टाइल नाम किसने दिया? मैथ्यू आर्नल्ड ने दिया। और John Milton हमेशा कहते थे भगवान जो करता है अच्छा करता है, भगवान जो करता है अच्छा करता है। और, अ, लगभग वो 44 साल की उम्र में अंधे हो गए। In the year 1652 he became blind. थोड़ी थोड़ी Blindness स्टार्ट हो गई थी, 52 तक तो पूरी कंप्लीट ही हो गई, he was completely blind. ठीक है। और ये जो sonnet है हमारा ऑन his Blindness, ये Petrarchan sonnet है। इसका एक टिपिकल राइम स्कीम है, वो सारा आपको एमसीक्यू में मिल जाएगा। और इसमें, इस sonnet में, आ, 8 बार फर्स्ट पर्सन पर्सनल रेफरेंस है, आई, मी, माई, इन शब्दों का यूज़ है। तो फर्स्ट पर्सन पर्सनल रेफरेंस इस sonnet में बहुत ज़्यादा है। इतना सा आप जान लें और फिर हम एमसीक्यू जब करेंगे तो उसमें हर क्वेश्चन और उसके आंसर्स डिस्कस करेंगे तो आपको थोड़ा और समझ में आ जाएगा।